नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे youtube चैनल पे, जिसका नाम है investment with CA Amanpreet Singh. तो दोस्तों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आया था अभी थोड़ी देर पहले brightcom group के ऊपर। जैसा कि आप सब लोग जानते हो कि आज उसका कॉन कॉल था, जिसमें कि जो MANAGEMENT है वो इन्वेस्टर से बात करती है। तो मैं भी उस कॉन कॉल में शामिल हुआ था। तो उस कॉन कॉल में जो कुछ डिस्कस हुआ है वो थोड़ा सा मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा। वैसे तो बहुत सी चीज़ें डिस्कस हुई हैं इस दो घंटे के कॉन कॉल में, लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज़ें डिस्कस हुई हैं जिसका कि इन्वेस्टर्स को वेट रहता है, इसमें दो तीन इश्यूज भी थे तो उसके ऊपर उसमें बात हुई है, वो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा। ब्राइटकॉम जो कि आप जानते ही हो कि एडटेक सेक्टर की कंपनी है और जो एड एड एजेंसी की तरह काम करती है। पिछले दिनों में जो है इसने बोनस दिया था और इसका शेयर जो है अभी काफ़ी गिर गया था, जैसे कि आप चार्ट पे भी देख सकते हो। एक सौ बाईस रुपये का हाई लगा के जो है तीस रुपये का लो लगाया था इसने और अभी जो है रोज़ अपर फ्रीज में चल रहा है। मैंने पहले भी इसको कवर किया है अपनी कई वीडियोस में। प्रॉफिट भी जो है इसका आप देख सकते हो काफ़ी ग्रोथ हुई है प्रॉफिट के अंदर भी और रेवेन्यू के अंदर भी काफ़ी ग्रोथ है इसके अंदर, आप देख सकते हो पिछले दो साल में लगभग डबल हुआ है इसका रेवेन्यू। तो दोस्तों आज जो मेजर क्वेश्चन पूछे गए थे MANAGEMENT से और जो कुछ उसके जवाब हैं वो मैं आपसे शॉर्ट में डिस्कस करूंगा। सबसे पहला क्वेश्चन जो पूछा गया था कंपनी की ग्रोथ के बारे में, तो उसमें जो रेड्डी साहब हैं, इनके एमडी हैं, उन्होंने बताया कि कंपनी जो है आगे भी तीस परसेंट के एनुअल जो है ग्रोथ के साथ अनुमान है कि काम करेगी। जो रेवेन्यू है और मार्जिन है वो इंक्रीज होंगे, ऐसा उनका मानना है। इसके अलावा जो डिविडेंड के ऊपर पूछा गया था सवाल उनसे कि डिविडेंड जो है वो कब आगे कंपनी देने वाली है, तो उन्होंने कहा फिलहाल हमारा अगले दो क्वार्टर में डिविडेंड देने का कोई प्लान नहीं है। वो चाहते हैं कि इस जो कैश है इसको कंपनी जो है आगे आने वाले इन्वेस्टमेंट में यूज़ करे, वो इसको जो है अभी डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना चाहते हैं और कंपनी के फ्यूचर प्लान्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। फिर एक जो सबको इंतजार था मीडियामेंट जो, जो ऑडियो कंपनी है जिसको परचेज करना का, उन्होंने बताया कि उसके लिए वो कर रहे हैं, अभी उनकी कार्रवाई चल रही है और वो उन्होंने बताया है कि वो इसीलिए परचेज कर रहे हैं कि वो अपना जो है रेवेन्यू इंक्रीज करना चाहते हैं और उसमें जो है अभी काम चल रहा है। हालांकि उन्होंने नाम जो है वो डिस्क्लोज नहीं किया है, उन्होंने बताया कि ये हमारा कॉन्फिडेंशियल रहता है। फिर उस, उसके बाद में एक इन्वेस्टर ने सवाल किया था कि क्या आप US में लिस्टिंग करोगे, तो उन्होंने बोला कि हाँ, हमारी फॉर्मेलिटीज़ चल रही हैं, वो US में भी इस कंपनी को लिस्ट करना चाहते हैं। उन्होंने बताया है कि हमारी कंपनी की जो वैल्यूएशंस हैं और बेहतर होंगी अगर हम US में इसको लिस्टिंग के लिए करते हैं।
इसके अलावा जो है उन्होंने उनसे बात हुई है, जो मैं, मैंने खुद उनसे एक सवाल पूछा था, मैंने उनसे फोरेंसिक ऑडिट के ऊपर सवाल पूछा था, तो उन्होंने बताया है कि फोरेंसिक ऑडिट के लिए पिछले दो हफ्ते पहले भी उनसे पेपर मांगे गए थे, उन्होंने सारे पेपर जो हैं वो दे दिए हैं ऑडिटर्स को और उनको जो है एक फेयर रिपोर्ट जो है वो मिलने की आशंका है। उन्होंने बताया है कि हमारी रिपोर्ट फेयर आएगी, वो कॉन्फिडेंशियली बोला है और इससे भी मेरे ख्याल से इन्वेस्टर्स का जो है कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, क्योंकि MANAGEMENT कॉन्फिडेंटली कह रही है कि हमारे जो है हमने सारे पेपर सबमिट कर दिए हैं और हमें फेयर रिपोर्ट जो है वो आएगी। इसके अलावा जो इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर था जो कि रिसीवेबल्स, नंबर ऑफ डेज जो पेमेंट के थे वो उसके ऊपर भी कंपनी ने क्लैरिफिकेशन दिया है। उन्होंने बताया है कि जो हमारे नंबर ऑफ डेज हैं पहले जो 136 डेज थे वो इम्प्रूव हुए हैं और अब 132 डेज हो गए हैं, जबकि जो उनके कॉम्पिटिटर US में हैं उनके जो नंबर ऑफ डेज है वो 600 डेज है रिसीवेबल के। तो ये चीज़ माननी पड़ेगी कि एड, एड टेक सेक्टर में जो पेमेंट है वो बहुत लेट मिलती है और कंपनीज जो हैं वो एक एक साल दो दो साल के रिसीवेबल्स होते हैं और इस कंपनी में जो है अभी पिछले क्वार्टर में जो 136 डेज थे वो इम्प्रूव होके 132 डेज पे आ गए हैं। तो लगभग चार साढ़े चार महीने की उधारी रहती है इस फील्ड में। इसके अलावा उन्होंने बताया है कि हम लोग चाइना और मिडल ईस्ट में भी एक्सपांशन कर रहे हैं, जो कंपनी के प्लान है। उसमें एम्प्लॉयमेंट में उन्होंने बताया है कि हम 100 से ज़्यादा जो हैं वो india के अंदर इंजीनियर हायर कर रहे हैं बैक एंड सर्विस के लिए। इसके अलावा जो है उन्होंने इस चीज़ के बारे में बताया कि वो india के बिजनेस के लिए एक स्पेशल उन्होंने जीएम अपॉइंट किया है जो कि सिर्फ india के ऑपरेशन को मॉनिटर करेंगे। india में वो जो है अपने काम को बढ़ाना चाहते हैं। अभी जो इनका ज़्यादा काम है वो US में है, अब वो india में भी फोकस कर रहे हैं कि हम इसमें भी बढ़ाएं। इसके अलावा मिडल ईस्ट और चाइना में जो है कंपनी अपना जो है एक्सपांशन करना चाहती है। तो ओवरऑल जो मुझे बात करके लगा कि भी कंपनी बहुत कॉन्फिडेंट है और जो है MANAGEMENT है वो भी कॉन्फिडेंट है कि भी 30% ग्रोथ कर रहे हैं, नई इक्विपमेंट कर रहे हैं, नई एक्सपांशन कर रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने बताया है कि हम लोग दो नए ऐप्स इंस्टॉल किए हैं, वीडियो प्लेयर जो है ब्राइटकॉम वीडियो प्लेयर, और उसको भी अच्छा वो कह रहे हैं रिस्पॉन्स मिल रहा है और उससे भी जो है रेवेन्यू बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, ऐसा MANAGEMENT का कहना है। तो ओवरऑल मुझे लगा कि MANAGEMENT की कमेंट्री बहुत पॉजिटिव है और इससे जो है ये शेयर जो है इसमें और उछाल आना चाहिए। और दोस्तों अगर वैल्यूएशन की बात करें तो अगर इसका जो एक क्वार्टर का प्रॉफिट है, देखो आईटी कंपनीज में मैं आपको वैल्यूएशन बता देता हूँ कैसे होती है। अगर इसका हम क्वार्टरली प्रॉफिट देखें क्वार्टरली प्रॉफिट देखें तो जो लास्ट क्वार्टर का प्रॉफिट है 277 है, 223 था मार्च में। आप देखोगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ रहा है। दिसंबर क्वार्टर में मैक्सिमम प्रॉफिट होता है आईटी कंपनीज का। अगर मैं 277 को एवरेज भी मान लूं तो इसको 100 से मल्टीप्लाई करूं तो लगभग सत्ताईस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप होना चाहिए इस कंपनी का, जो कि अभी आठ हज़ार नौ सौ उनतालीस करोड़ है। तो मेरा ऐसा मानना है ये कंपनी बहुत सस्ती है और MANAGEMENT जो है वो फेयर है, तो हमें लग रहा है इसमें और उछाल आना चाहिए। लेकिन कोई भी ट्रेड लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर सलाह लें। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।